Welcome back friends. तो इस वीडियो में हम देखेंगे Polymorphism, डेटा Abstraction और Encapsulation के बारे में। तो पहले देख लेते हैं कि Polymorphism क्या है। तो पॉलीमॉर्फी का मतलब होता है कि having more than one form. तो इसे प्रैक्टिकल समझने के लिए चलते हैं pycharm पर, और यहाँ पर मैं एक चीज़ लिख देता हूँ, जैसे लिख देते हैं ए इक्वल्स टू वन, और सेम बी को भी असाइन कर देते हैं थ्री, ठीक है। सेम नीचे सी और डी को भी असाइन कर देते हैं, ओके। अब हम प्रिंट कराते हैं ए प्लस बी को, और नीचे प्रिंट कराते हैं सी प्लस डी को। तो हमें पता है इनके आंसर्स क्या आने वाले हैं। करते हैं इसे रन। तो हम यहाँ से समझ सकते हैं ये जो ऐड है ये मतलब सामने वाले के हिसाब से वर्क कर रहा है, मतलब इसका कोई एक कांस्टेंट फॉर्म नहीं है। तो अगर कोई स्ट्रिंग होता है तो डायरेक्टली स्ट्रिंग के आगे अपेंड कर देता है। तो जैसे वन था यहाँ थ्री था और हमें ऐड करना है तो इसने आगे अपेंड कर दिया। वहीं अगर इंटीजर है तो उसे अगर ऐड करना है तब इसने इन दोनों को ऐड करके चार लिख दिया। तो कहने का मतलब ये है, ये जो ये प्लस ऑपरेटर है ये सामने वाले के हिसाब से काम कर रहा है, तो मतलब इसकी कोई एक कांस्टेंट फॉर्म नहीं है। तो उसी को कहते हैं Polymorphism, कि मतलब कोई भी एक कांस्टेंट फॉर्म ना होना, मतलब ये सामने वाले पे डिपेंड करता है कि वो कैसा है और फिर उसके हिसाब से एक्ट करना। अगर एक और एग्जांपल देखना है तो हम ऐसे भी देख सकते हैं कि लाइक ऐसे। अब हम प्रिंट कराते हैं लेन ऑफ ए और नीचे प्रिंट करा देते हैं लेन ऑफ ई, ठीक है। इसे दोबारा से रन करते हैं और हम ए को लिख देते हैं वन टू थ्री कुछ ऐसे लिख देते हैं लेट्स से। तो यहाँ पर हम रन करते हैं। तो यहाँ पर अगर देखिए ए स्ट्रिंग होता है तो ये इसका ईच कैरेक्टर गिन रहा है, तो इसमें टोटल कितने हैं, सात है। वहीं अगर ई कोई मतलब list है तो list में आइटम्स गिन रहा है ये, तो list में अभी एक ही आइटम प्रेजेंट है तो इसलिए वन आया। तो मतलब वही है कि Polymorphism का ये है कि वो सामने वाले के हिसाब से एक्ट करता है। तो जैसे लेन फंक्शन था जिसमें हम लेंथ निकालते हैं, तो list के लिए तो ये आइटम्स गिनेगा कि उसके अंदर कितना आइटम है, और अगर स्ट्रिंग है तो उसके कैरेक्टर्स गिनेगा। तो वही है कि मतलब लेंथ को एक कांस्टेंट फॉर्म नहीं है, वो सामने वाले के हिसाब से एक्ट करेगा। तो ये तो हो गया Polymorphism. अब एक देते हैं Encapsulation. तो ये तो मतलब स्ट्रेट फॉरवर्ड है, a way to restrict the direct access. तो मतलब यही है कि ये डायरेक्ट एक्सेस को रिस्ट्रिक्ट करता है। डायरेक्ट एक्सेस से मतलब ये है कि जैसे हमने अभी यहाँ पर क्लास एंड फंक्शन का एग्जाम्पल लिया था, जैसे मुझे ये गेट डॉग डिटेल्स कॉल करना है तो मेरे पास इसका डायरेक्ट कॉल करने का एक्सेस नहीं है। मतलब पहले मुझे एक ऑब्जेक्ट बनाना पड़ेगा, फिर ऑब्जेक्ट से फिर उसके मेथड को कॉल करना पड़ेगा, तो मैं डायरेक्टली इस मेथड को कॉल नहीं कर सकता। तो इसे कहते हैं मतलब Encapsulation कहते हैं कि ये मतलब एक तरीके से इस क्लास के अंदर बंद है, तो जब तक हम इस क्लास को कॉल नहीं करेंगे तो तब तक हम उसके मेथड्स या फिर वेरिएबल्स को कॉल नहीं कर सकते। तो ये तो हो गया Encapsulation.
बाकी एक ये है डेटा Abstraction. तो इसका मतलब क्या होता है कि हाइड बैकग्राउंड डिटेल्स और unnecessary implementation about the data so that user can only see the required information. तो मतलब इसमें यह है कि जो अननेसेसरी डिटेल्स होती है वो हमसे हाइड होती हैं, जिससे कि हम अपना मेन फोकस कर सके अपने गोल पर। तो मतलब हमें इसमें ना ध्यान देना होता है कि हमारा मतलब पीछे कोड कैसे रन कर रहा है। जैसे फॉर एग्जांपल ये लेन है, तो लेन फंक्शन हमें बता रहा है कि ये अगर list होती है तो ये आइटम्स कॉल करता है, और अगर स्ट्रिंग होती है तो ये मतलब कैरेक्टर्स काउंट करता है। तो अगर हमें देखना है कि लेन का कोड कहाँ है, मतलब ये इसका जो कोड है, जैसे हम कोड लिख रहे हैं तो मतलब कहीं इसका भी एक इनबिल्ट कोड होगा, तो वो कोड कहाँ पर है। तो अगर मैं इस पर क्लिक करूँ कंट्रोल प्लस क्लिक, तो यहाँ पर बस एक इसका फंक्शन डिफाइंड है, बट इसका कोड हमसे हाइड है। तो इसलिए कहना चाह रहा है कि मतलब जो अननेसेसरी डिटेल्स होती है, मतलब जो हमारे काम की डिटेल्स नहीं है, तो उन्हें यूजर से हाइड रखना और उन्हें बस जो रिक्वायर्ड इन्फॉर्मेशन है वही दिखाना, तो इसे कहते हैं डेटा Abstraction. तो यही बेसिकली कंप्लीट एक ओवरव्यू था एक ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग का, जिसमें हम ये सारे पॉइंट्स देख चुके हैं। तो इस वीडियो को शॉर्ट ही रखते हैं। अगर आपको उसमें कोई डाउट है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, वरना मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय।